नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम एफएमसी के प्रोडक्ट coragen के ऊपर। coragen को मैक्सिमम सभी किसान, सभी दोस्त जानते हैं मैक्सिमम, क्योंकि coragen ही एक ऐसा दवाई थी जो शुरुआत में सबसे ज़्यादा जो है फेमस हुई थी, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुई थी और सबसे उम्दा रिजल्ट्स भी जो है शुरुआत में coragen के ही थे, जो कि बहुत ही लंबे समय तक और ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक के साथ साथ जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम भी जो है inscticide का काम करता था। शुरुआत में इतने ज़्यादा जो है इंसेक्टिसाइड्स मार्केट में अवेलेबल नहीं थे जो कि एक साथ बहुत सारे किट्स को नियंत्रित करे और बहुत लंबे समय तक नियंत्रित करे और साथ ही साथ जो है एक से अधिक प्रकार के जो आपके रहते हैं किट्स उनको नियंत्रित करे। तो वो मार्केट में ऐसा था कि जब coragen आया था तो बहुत ही ज़्यादा मार्केट में इसकी उछाल आई थी एकदम से, हर जगह coragen का इस्तेमाल किया जाता था। पर आजकल जो है आज के दौर में 2023 में चल पड़ा है, तो अभी जो है बहुत ही ज़्यादा जो है मार्केट में इस प्रकार की और भी जो है दवाइयाँ आ चुकी हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके टेक्निकल्स की, जो आपका रहता है Chlorantraniliprole 18.5%, जो कि आपका आता है दोस्तों एक तरह से गाढ़े सफ़ेद पदार्थ में, लिक्विड फॉर्म में जो आता है। और ये जो इसका डोज रहता है दोस्तों, जो रहता है आपका 60 एम एल जो बताया जाता है पर एकड़ के हिसाब से बताया जाता है, पर वो आपका रहता है कि मोटा अनाज वगैरह उस उस वर्ग की फसलों में। पर जो हम इस्तेमाल करते हैं वो करते हैं छः एम एल के आसपास जो है पर 15 लीटर की टंकी में। अगर 18 लीटर की है या 20 लीटर की है तो उसमें एक एम एल हम और बढ़ा देते हैं, सात एम एल भी यूज़ कर लेते हैं, कुछ इसको जो दस एम एल भी यूज़ करते हैं, अच्छे रिजल्ट्स रहते हैं। साथ ही बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स की भी। वैसे तो दोस्तों बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसके, मैक्सिमम सारे प्रकार की जितनी भी आपकी इलियाँ रहती हैं, जो भी आपके फ्रूट बोर हो गया, सूट बोर हो गया, फ्रूट जो भी रहता है आपका, इवन वाइट फ्लाई तक, leafminer तक, हर एक चीज़ को जो है ये कंट्रोल कर लेता है। जितने प्रकार की आपके मकड़ियाँ रहती हैं उनको भी कंट्रोल कर लेता है। पर आजकल मार्केट में ये चला था कि इसका थोड़ा जो है जो फेक यानी कि नकली बहुत चल पड़ी थी, डुप्लीकेसी, तो उस कारण जो है थोड़ा इसकी मार्केट जो है डाउन भी चले गई थी। पर साथ ही साथ फिर भी ये अच्छे रिजल्ट्स देता है। बहुत सारे दोस्तों की डिमांड भी थी, कमेंट्स में भी कि coragen के ऊपर भी वीडियो बनाई जाए, तो हम इसको सभी प्रकार की फसलों में इस्तेमाल कर लेते हैं दोस्तों। जैसे आपका आ जाता है टमाटर आ जाता है, खीरा आ जाता है, गिलकी आ जाती है, घियाल, लौकी, भिंडी, धान आपका, धान में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं इसके। पर इसका इस्तेमाल जो है वो जैसे आपका जो है निरसन शुरू हो जाता है, निसरना धान जब उसमें से जो है बालियाँ निकलना शुरू हो जाती है, उस दौरान इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। पर लास्ट में जब आपका हार्वेस्टिंग का समय होता है उस उस दौरान इसका इस्तेमाल बिल्कुल ही अवॉइड करें, क्योंकि जो आपका दोस्तों रहता है coragen, उसका जो असर रहता है वो बहुत लंबे समय तक जो है फसलों में रहता है। एक तरह से ये सिस्टमिक में काम करता है। इसका असर जो आपका 15 से लेके 25 दिन तक जो है ये फसलों में असर दिखाता रहता है, यानी कि लगभग जो है 15 से 25 दिन तक भी ये जो है ये कीटों को कंट्रोल करता है, उनको मारता रहता है। एक बार जो है पौधे के अंदर चला जाता है सिस्टमिक तरीके से, तो पूरे के पौधे के अंदर जो है जहर फैल जाता है।
तो ऐसा ना करें कि जब आपकी हार्वेस्टिंग हो उस दौरान इसका इस्तेमाल थोड़ा अवॉइड करें। आप शुरुआती स्टेज में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप फसलों में भी जो आपकी नकदी फसलें रहती हैं, जैसे आपका आ जाता है टमाटर वगैरह, घिया, लौकी, तोरी, तो उनमें भी ये रहता है दोस्तों कि जब आपकी फ्लावरिंग स्टेज होती है उससे पहले इसका इस्तेमाल कर लें। जब आपकी प्लांटेशन के बाद जो है फसल जो है पच्चीस दिन से ऊपर हो जाती है, बीस दिन से ऊपर हो जाती है, उस दौरान जो सबसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत रहती है, क्योंकि बीस दिन के बाद की फसल ऐसी रहती है। अगर टमाटर की बात की जाए, शिमला मिर्च की बात की जाए, तो उनमें ऐसा रहता है कि लीफ कर्ल की समस्या आ आना शुरू हो जाती है, ज़्यादातर जो वाइट फ्लाई की वजह से होती है, या फिर जो आपके रहते हैं किट leafminer वगैरह पत्तियों में जो है पत्तों के अंदर रहते हैं, उनको मारना बहुत ही मुश्किल रहता है, क्योंकि वो जो आपके कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड्स रहते हैं उनसे वो ईज़िली नहीं मरते हैं। systemic inscticide उनको ईज़िली ख़त्म कर देते हैं और लंबे समय तक जो है उनको जो उनके लार्वा स्टेज होता है या अंडे दिए होते हैं उनको भी जो है डैमेज कर देता है, तो जिससे कि आपकी फ़सल जो है शुरुआत में ही बच जाती है। और जैसे आपने देखा होगा कि वायरसेस भी फैलते हैं उसी की वजह से, या लीफ कर्ल की वजह से पत्ते गल जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। वाइट फ्लाई भी आपके आगे तक लीफ कर्ल की समस्या पैदा करती है। अगर शुरुआत में आपने जो है अच्छा जो है उसमें छिड़काव किया होगा टाइम टू टाइम, तो वो लंबे समय तक जो है असर दिखाता है। और साथ ही साथ बागवानी के क्षेत्र में भी इसका इस्तेमाल अच्छे तरीके से किया जाता है। जो बागवानी में आप करते हो दोस्तों, सेब में इसका काफ़ी अच्छा इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ जापानी फल में आप अंगूर में और भी बहुत सारे अमरूद वगैरह जैसे आपके आम आ जाते हैं, उनमें भी जो है काफ़ी अच्छा इस्तेमाल इसका किया जाता है, क्योंकि उसमें जो है फ्रूट फ्लाई का भी काफ़ी आतंक रहता है। और साथ ही साथ जो आपके रहते हैं दोस्तों लीफ माइनर्स, वो भी बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा सीट्रस प्लांट जितने भी आपके रहते हैं, संतरा हो जाता है, नींबू हो जाता है, उनमें जो है बहुत ही उनके पत्ते भी एकदम से इकट्ठे हो जाते हैं, जो कि leafminer की वजह से होते हैं, आपने देखा होगा। तो उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छा जो है प्रोडक्ट रहता है आपका। और साथ ही साथ दोस्तों इसको जो है आप फ्लावरिंग स्टेज में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर अगर बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर है दोस्तों, अगर पैंतीस डिग्री से ऊपर आपका टेम्परेचर रहता है जब आपकी फसल में जो है फ्लावरिंग रहती है, जैसे टमाटर वगैरह में, उनमें फ्लावर ड्रॉप की समस्या बहुत ज़्यादा आती है अगर आप हैवी इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे कर लेते हो तो उस दौरान ऐसा रहता है कि जब आपकी जो टेम्परेचर रहता है वो पैंतीस या ये मानिए कि बत्तीस डिग्री से ऊपर भी रहता है, तो उस दौरान थोड़ा अवॉइड करें फ्लावरिंग स्टेज में। आप फ्लावरिंग स्टेज से पहले इस्तेमाल कर सकते हो, या फ्रूटिंग आपकी जो चली रहती है उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हो, या अगर बहुत ही ज़रूरत पड़ती है तो आप इसको जो है सुबह के वक्त या शाम के समय इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पर दिन के वक्त अगर करोगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है फ्लावरिंग ड्रॉप की समस्या इसमें देखने को मिलती है। एक साइड इफेक्ट दोस्तों आपका ये भी रहता है। और साथ ही साथ जो डोज रहता है वो आप कम कर सकते हो फ्लावरिंग स्टेज में। और इसमें आपने कोई भी और कोई और इंसेक्टिसाइड्स या फंगीसाइड्स या कोई भी टॉनिक आपने इसमें मिक्स नहीं करना है छिड़काव के दौरान। बहुत सारे दोस्त जो है इजीली जिनके अगर ऐसा होता है कि समय मेन रहता है आपका, आपको अगर बीस टंकी करनी है जहाँ स्प्रे, तो वो सोचते हैं कि एक ही टंकी में मिक्स कर लिया जाए तो ईज़िली जो है दोनों का असर हो जाएगा।
ऐसा रहता है कि दवाई आपकी फट जाती है बीच में से, जिसका आपको जो है पूरा रिज़ल्ट नहीं मिल पाता, बीस से तीस परसेंट ही रिज़ल्ट मिलता है, जिसको अवॉइड करने के लिए आपको पता है कि बहुत ज़्यादा महंगी एक तो दवाई आती है, जिसको अवॉइड करने के लिए आपको सिंगल यूज़ करना रहता है। और साथ ही इसमें आप जो है स्टिकर जो है डाल सकते हैं चिप को, जिससे कि काफ़ी इजीली जो है एकदम से पत्तियों में स्प्रेड हो जाता है। ईजीली जो है अगर बारिश के मौसम में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत सामने देखने को मिलती है, क्योंकि बारिश एकदम से बारिश हो जाती है तो दवाई आपकी धुल जाती है। तो उस दौरान ये रहता है कि अगर आपने स्टिकर भी डाला होगा, अगर दो चार घंटे अगर थोड़ा मौसम साफ़ रहता है तो ये पूरा का पूरा जो है ईज़िली जो है पत्तियों से एब्जॉर्ब होके, तने से एब्जॉर्ब होके जो पौधे में चला जाता है और असर दिखाना शुरू कर देता है। ये नहीं कि आज आपने छिड़काव किया वैसे ही आपको जो है किट मरना शुरू हो जाएंगे। ये धीरे धीरे जो है जो है किट्स को मारना शुरू करता है। अगर आप इसका छिड़काव आज करते हो तो आपको रिजल्ट जो है अगले दिन से देखना शुरू होते हैं, अगले दिन से किट आपके मरना शुरू हो जाएंगे। कंटिन्यू जो है आपके आगे को किट मरते रहते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा बारिश होती है तो उस दौरान रहता है कि इसका असर जो रहता है वो बारह से पंद्रह दिनों तक रहता है। अगर मौसम साफ़ ही रहता है तो कंटिन्यू जो आपको रिजल्ट्स मिलते रहते हैं दोस्तों, वो जो है पंद्रह से पच्चीस दिन तक जो है आपको कोई भी अन्य दवाई छिड़काव करने की ज़रूरत नहीं रहती है। धान जैसी ऐसी फसलें रहती हैं, गेहूँ वगैरह, उनमें जो है इसका इस्तेमाल काफ़ी ईजिली किया जाता है। आपके सोयाबीन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, उड़द वर्गीय फसल दालों में भी इसका जो दलहन आपकी फसलें रहती हैं उनमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी लंबे समय तक जो है ये उनको जो है कीट से बचाते हैं। तो दोस्तों ये था आपका coragen के ऊपर कि आप इसको सभी प्रकार की फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं और सभी प्रकार के कीट्स को जो है नियंत्रित कर लेता है काफ़ी लंबे समय तक। बस थोड़ा फ्लावरिंग स्टेज में अपनी फसलों में करने से इसको अवॉइड करें अगर बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर है। अगर तीस से नीचे टेम्परेचर रहता है, अट्ठाईस से नीचे टेम्परेचर है तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर फ्लावरिंग स्टेज में भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं, इतना कुछ साइड इफ़ेक्ट्स नहीं दिखते फ्लावरिंग जो है आपके फूल झड़ने के। तो ये था दोस्तों coragen के ऊपर। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलते हैं और भी नए अपडेट्स के साथ।